उत्तर प्रदेश के राज़ेपाल राम नाईक गुरु आरको काशी पहुंचे यहां उन्होंने मीडिया से रूबरू होते हुए केंदर सरकार द्वारा समडों को 10 पर्तिशत आरचड देने के फैसले की स्वराहन की राज़पाल राम नाईक ने कहा कि आरचड के मुद्दे ने संसद में कम से कम पिछले कई सत्रों से काम न करने की प्रथा को तोड़ दिया है यह आरचड गरीब समडों के लिए आगे बढ़ने का एक बहतरीन मौका है आप देखेंगे तो इस समय का सत्र या उसके पीछे के सत्र चर्चा लगबग नहीं हो रही थी यह एक दिश्टी से अच्छी बात हुई कि इस समय पर आरक्षन के विशे पर चर्चा हुई नया आरक्षन दिया गया है जिस आरक्षन के आधार पर जो गरीब चात्र है गरीब लोग है उनको और आगे बढ़ने के लिए मौका मिल सकता है कि ये मामला सरोच नयायले के अधीन है और सरोच को नीरणे करना है और सरोच के न्यरणे करने में उसकी प्रक्रिया है उसके तःत सरोच नयायले में कुछ समय मालूं में नहीं है लेकिन ये हम सब चाहेंगे कि जितना जल्दी उसके बारे में निर्णे हो उतना अच्छा हो